Hello everyone, welcome to Study Extraordinary. हमारे लास्ट वीडियो में हमने इनफॉर्मल लेटर्स के बारे में आपको बताया था कि कैसे लिखते हैं, क्या उसका फॉर्मेट होता है और क्या उसमें मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है। आज हम उसके आपको एग्जाम्पल्स देंगे जिससे आप उसको अच्छी तरह समझ सकें और बहुत ही आसानी से उनको लिखकर और इम्प्रेसिव वे में लिख के Full Marks गेट कर सकें। तो यहाँ पे हम एक क्वेश्चन देते हैं जो जनरली जैसे इनफॉर्मल क्वेश्चंस के आते हैं। You are Nitish, your examination are over and you want to invite your friend to spend the summer holidays with you at some hill station. Write a letter to your friend Girish inviting him and telling him about the charming beauty of the hill station you want to visit. तो अब इसमें मेन क्या है, यू आर नीतीश, मतलब आपका नाम नीतीश है और आप अपने फ्रेंड को लेटर लिख रहे हैं, योर फ्रेंड, और फ्रेंड का नेम गिरीश है। तो ये आपका क्वेश्चन है और आप उसको समर हॉलीडेज में इनवाइट कर रहे हैं किसी हिल स्टेशन पे साथ में घूमने जाने के लिए। तो अब हम इस पर लेटर लिखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस, मीन्स ये आपका एड्रेस है, आप लेटर लिख रहे हो तो ये उसका एड्रेस आपके लेफ्ट साइड बताया था, सेंडर्स एड्रेस, वो आपको लिखना है। नेक्स्ट एक लाइन का गैप करके टेंथ अक्टूबर 2020 ये डेट लिखी है, जो डेट आपको एक्सपेंड वे में बताई थी कि एक्सटेंडेड फॉर्म में डेट लिखनी है, तो ये है डेट। और ये आपकी ग्रीटिंग जो आपको आपके फ्रेंड है गिरीश, तो आप डियर गिरीश करके आपने लिखा है, तो ये ग्रीटिंग या सैल्यूटेशन, ग्रीटिंग्स। और ये इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ, इसके बाद ये आ गया है इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ। तो इसमें हमने शुरू में उसकी वेल बीइंग पूछी है, जैसे बताया था, I hope the letter finds you in good health and great spirits. I am very glad to know that your school has broken up for summer vacation. It's my earnest wish to spend a few days with us in Darjeeling. Darjeeling hill station, जैसा क्वेश्चन में बताया था। तो ये इंट्रोडक्टरी पैरा है।
अब हम इसके बाद में आगे जो और उसके, अ, पार्ट्स होते हैं जो फॉर्मेट में आते हैं इनफॉर्मल लेटर्स के, उसको बताते हैं। तो अब हम आते हैं ये body of the letter. Date हो गई थी, एड्रेस, डेट, ग्रीटिंग और, आ, अ, इंट्रोडक्टरी पैरा के बाद ये बॉडी ऑफ द लेटर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। और इसमें आपसे जो लेटर में बताया गया है आपको पूछने के लिए या लिखने के लिए, वो आपको इसमें एक्सप्लेन करना होता है विद अप्रोप्रिएट वर्ड्स। तो इसको हम बॉडी ऑफ द लेटर में, जैसे कि हम उसमें क्वेश्चन में पूछा गया था कि charming beauty of hill station आपको डिस्क्राइब करते हुए उसको फ्रेंड को इनवाइट करना है आपके साथ। As you know that Darjeeling is one of the most beautiful hill station in India. Journey <clears throat> by the train, by the toy train from Siliguri to Darjeeling, as I listen, is a thrilling experience. I do not find adequate words to express the beauty of the charming scenery of Darjeeling. We shall undoubtedly have a good time here. ये आपका बॉडी ऑफ द लेटर है, ये पैराग्राफ। इसमें जो भी क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है वो आपने इसमें एक्सप्लेन किया है। नाउ कंक्लूजन, कंक्लूजन है be sure that my parents will be glad to see you here. I expect you here by the end of this week. और लास्ट में आपके रिगार्ड्स पेरेंट्स को, please convey my regards to your parents, ये कंक्लूजन। और signature at the last, ever yours, your friend भी आप लिख सकते हैं, फॉर एवर योर फ्रेंड्स लिख सकते हैं, फॉर एवर योर फ्रेंड। और नितिश, जैसे आपको क्वेश्चन में नाम दिया हुआ था, यू आर नितिश, तो यहाँ पे ये आपके सिग्नेचर नितिश नाम से हैं। तो जैसा इस लेटर से एक एग्जाम्पल से आपको ये समझ में आया होगा कि हम लेटर कैसे लिखें, इनफॉर्मल लेटर। इसी टाइप से बहुत से और टॉपिक्स भी हैं जिनके ऊपर आप लिख सकते हैं। और वोकेबलरी बिल्डिंग और आप, अ, कैसे 95 प्लस मार्क्स आप इंग्लिश में गेन करें, इसके ऊपर हमारे पहले वीडियोस आ चुके हैं, हमारे चैनल पे इनके वीडियोस हैं, तो उनके लिए आप हमारे उन वीडियोस को देखिएगा जिससे आप इम्प्रेसिव लैंग्वेज में लेटर लिख सकें। उसका लिंक आपको यहाँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब कुछ इनफॉर्मल लेटर्स के टॉपिक्स हम जनरली जो आते हैं वो आपको बता रहे हैं यहाँ पे, जैसे इनवाइटिंग ए फ्रेंड, जैसे अभी हमने लिखा था, एडवाइजिंग ए फ्रेंड, और फ्रेंड की जगह आपके कोई रिलेटिव, कजिन वगैरह के लिए भी आ सकता है। Apologising to a friend, congratulating a friend, admitting a mistake, किसी से भी हम, आ, मिस्टेक हो गई है उसको एडमिट करना है कि मुझसे मिस्टेक हो गई है, तो उसके लिए आपको लेटर लिख सकते हैं आप, इनफॉर्मल लेटर होगा वो। Seeking permission from father, thanking a friend for spending the holidays together. ये कुछ जनरल टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आप इनफॉर्मल लेटर लिख के प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसी फॉर्मेट को फॉलो करके जो हमने आपको बताया है आप एक इम्प्रेसिव लेटर लिख के Full Marks पा सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिएगा, Study Extraordinary चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय।